Hello friends, welcome to my channel. स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। मैं हरप्रीत पटेल बात करूंगा आपसे इस वीडियो में यूपी टेट दो हज़ार बीस की आंसर की के बारे में। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे बाल विकास के बारे में, और काफ़ी अच्छा पेपर आया है, लगभग सारा पढ़ाया हुआ है, एग्जाम में मिला होगा, मैं ऐसी उम्मीद करता हूँ। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरे मॉक टेस्ट से वीडियो से मिला है कि नहीं मिला है, तो ज़रूर बताइएगा। तो शुरू करते हैं फटाफट। पहला प्रश्न हमारा, देखिए एनिमल इंटेलिजेंस ये दिया है थॉर्नडाइक महोदय ने, ठीक है। पुनर्बलन की सूची ये दिया है स्किनर ने। सार गर्भिता का नियम दिया है गेस्टाल्ट ने। अनुकूलन का नियम दिया है पियाजे ने। तो इस हिसाब से आपका ऑप्शन सही होगा तीसरा, ठीक है, याद रखिएगा। फटाफट आंसर बता रहा हूँ, बाद में बात करेंगे हम लोग पेपर के बारे में। अगला प्रश्न है, विकास कभी समाप्त न होने वाली प्रक्रिया है, या कथन विकास के किस सिद्धांत से संबंधित है? तो ये संबंधित है निरंतरता का सिद्धांत से, ठीक है। निरंतर मतलब लगातार चलने वाली प्रक्रिया, इसी वजह से विकास कभी समाप्त न होने वाली प्रक्रिया है। संविधान के किस संशोधन से शिक्षा एक मौलिक अधिकार बन गई? तो छियासीवें संविधान संशोधन से जो है शिक्षा मौलिक अधिकार बन गई है। आपका जो है दूसरा ऑप्शन सही होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अभिप्रेरणा के मूल प्रवृत्ति, अभिप्रेरणा के मूल प्रवृत्ति का सिद्धांत किसने दिया है? मैकडूगल ने। मैंने काफ़ी बार इसके बारे में बताया हुआ है। अगला प्रश्न है, विकास की किस अवस्था को कोल एवं ब्रूस ने संवेगात्मक विकास का अनोखा काल कहा है? तो बाल्यावस्था को जो है कोल एवं ब्रूस ने संवेगात्मक विकास का अनोखा काल कहा है। अगला है, किसने बहुविमात्मक प्रज्ञा का प्रत्यय दिया? बुद्धि का मतलब बहुबुद्धि का सिद्धांत दिया था गार्डनर ने। डिसलेक्सिया किससे संबंधित है? पढ़ने से। मैंने आपको कितनी बार बताया है, बहुत ही अच्छी तरीके से बताया है। निम्न में से क्या समावेशी शिक्षा में शिक्षक की भूमिका नहीं है? शिक्षकों को निःशक्त बच्चों पर ध्यान नहीं देना चाहिए, बच्चों की आवश्यकता के अनुरूप बैठने की पर्याप्त व्यवस्था करनी चाहिए, शिक्षक को सीखने में अक्षम को अतिरिक्त समय देना चाहिए, शिक्षक को बच्चों को प्रोत्साहित करना चाहिए। तो कौन सी भूमिका नहीं है? तो पहला, शिक्षक को निःशक्त बच्चों की ओर ध्यान नहीं देना चाहिए, यह ऑप्शन आपका सही होगा। कक्षा में छात्रों को प्रश्न पूछने के लिए क्या करना चाहिए? प्रेरित करना चाहिए। बच्चों की वृद्धि मुख्यतः संबंधित है, किससे संबंधित है? शारीरिक विकास से संबंधित है, ठीक है, शारीरिक विकास से संबंधित है। आपका दूसरा ऑप्शन सही होगा। निम्न में से किस सिद्धांत को पुनर्बलन का सिद्धांत कहते हैं? क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत को भी पुनर्बलन का सिद्धांत कहते हैं। अगला है, निम्न में से कौन सी अवस्था ब्रूनर के संज्ञानात्मक विकास का अंग नहीं है? तो अंतःप्रज्ञ अवस्था, ये जो अवस्था है ये ब्रूनर के संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत का अंग नहीं है, ठीक है। अंतःप्रज्ञ अवस्था जो है जीन पियाजे से संबंधित है।
अगला आपका प्रश्न है, मॉरिसन ने बोध स्तर के शिक्षण प्रतिमान में पांच पदों का वर्णन किया है, वे हैं, तो मतलब इनका सही क्रम क्या होगा? इनका सही क्रम क्या होगा? तो क्या होगा? तो देखिए जो इसका ऑप्शन सही है आपका चौथा ऑप्शन सही होगा, two one three five four. Two खोज, पहला प्रस्तुतिकरण, तीसरा संगठन, चौथा आत्मीकरण और पांचवा वाचन और अभिव्यक्तिकरण। ठीक है, ये आपका सही ऑप्शन है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा संज्ञानात्मक क्षेत्र से संबंधित नहीं है? तो अवमूल्यन जो है ये संज्ञानात्मक क्षेत्र से संबंधित नहीं है। अगला है, निम्नलिखित में से अधिगम का वक्र कौन सा नहीं है? लंबवत जो है वो आपका अधिगम वक्र नहीं है, अभी तो मैंने आपको पढ़ाया ही था। अगला है, यदि शिक्षक कक्षा में एक छात्र को समस्यात्मक बालक के रूप में पाता है तो उसे क्या करना चाहिए? बच्चों को परामर्श देना चाहिए। ठीक है, ना ही नज़रअंदाज करना चाहिए, ना ही दंड देना चाहिए, ना ही उसे घर भेज देना चाहिए। तो आपका चौथा ऑप्शन इसमें सही होगा। अगला है, पाठ्य सहगामी क्रियाएं मुख्यतः संबंधित हैं छात्रों के सर्वांगीण विकास से। पहला ऑप्शन इसका सही होगा। अगला है, अधिगम का सिद्धांत किसने नहीं प्रतिपादित किया है? स्किनर ने किया है, कोहलर ने किया है, थॉर्नडाइक ने किया है, ब्लूम महोदय ने नहीं किया है। चौथा ऑप्शन इसका सही होगा। अगला है, शिक्षा में अवरोधन का तात्पर्य है किसी बालक का एक वर्ष से अधिक समय तक एक ही कक्षा में रहना, यानी रोक कर रखना। ठीक है, तीसरा ऑप्शन इसका सही होगा, अवरोधन का तात्पर्य यही होता है। और बहुत ही अच्छे प्रश्न आए हैं। अगला है, निम्नलिखित में से किस कौशल से पूर्व ज्ञान का परीक्षण आता है? प्रस्तावना कौशल से, पहला ऑप्शन इसका सही होगा। अगला है, मानव विकास का मानव विकास प्रारंभ होता है तो गर्भावस्था से ही मानव का विकास प्रारंभ हो जाता है। अगला है, the condition of learning पुस्तक किसकी है? B F Skinner, E L Thorndike, I P Pavlov या आर एम गेने। तो ये पुस्तक है गेने की। देखिए बहुत ही अच्छा प्रश्न है, बहुत ही बार मैंने बताया किशोरावस्था बड़े संघर्ष, तनाव, हमला व विरोध की अवस्था है, स्टैनले हॉल ने कहा है। हाल में जब बच्चों को छोड़ दिया जाता है तो क्या करते हैं? तूफान मचा देते हैं। देखिए बाल्यावस्था और किशोरावस्था से जो मैंने परिभाषाएं बताई थी उनमें से वीडियो उस वीडियो में से आया हुआ है। अगला है सूक्ष्म शिक्षण भारतीय प्रतिमान में कुल कुल कितने समय का होता है? छत्तीस मिनट का होता है। अगला है सीखने का पठार सीखने की प्रक्रिया के मुख्य अभिलक्षण हैं जो उस स्थिति को प्रकट करते हैं जिसमें सीखने की प्रक्रिया में कोई उन्नति नहीं होती। ये कहा है गेट्स व अन्य ने। आपका दूसरा ऑप्शन इसमें सही होगा।
ये बहुत ही अच्छा प्रश्न, व्यवहार के परिणाम स्वरूप व्यवहार में परिवर्तन। व्यवहार व्यवहार नाम के दो व्यक्ति से आपस में लड़े और एक दूसरे का गला फोड़ दिया, गिलफर्ड। ठीक है, पहला ऑप्शन इसका सही होगा। <clears throat> आगे बढ़ते हैं तो देखिए इसका जो ऑप्शन सही होगा तो उसका ऑप्शन सही है आपका कौन सा? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। एक तरफ सूची है, दूसरी तरफ दूसरी सूची है। तो गार्डनर ने, ब्रूनर ने क्या दिया हुआ है, आसबेल ने क्या दिया हुआ है, ग्लेजर ने क्या दिया हुआ है और गार्डनर ने क्या दिया हुआ है, तो ये आपको बताना है। देखिए जो पहला है ब्रूनर, संप्रत्यय उपलब्धि शिक्षण प्रतिमान दिया है, पहले का चौथा ऑप्शन सही होगा। ठीक है, फिर आता है आपका आसबेल। आसबेल ने दिया है आपका अग्रिम संग, संगठक शिक्षण प्रतिमान को। ठीक है, ग्लेजर ने बुनियादी शिक्षा को, गार्डनर ने दिया है साइनेटिक्स को। तो इस हिसाब से आपका ऑप्शन कौन सा सही होगा? पहले का चौथा, दूसरे का तीसरा, ठीक है, और सी का पहला, आपका ऑप्शन जो है दूसरा सही होगा। समस्या समाधान का प्रथम चरण क्या होता है? समस्या समाधान का प्रथम चरण क्या होता है? समस्या की पहचान करना। ठीक है, पहला ऑप्शन इसका सही होगा। अगला है बालकों का अधिगम सर्वाधिक प्रभावी होता है जब बालकों का संज्ञानात्मक, भावात्मक तथा मनोचालक पक्षों का विकास होता है, सर्वांगीण जब विकास होता है, आपका पहला ऑप्शन सही होगा। अंतिम प्रश्न हमारे स्टूडियो का, स्मृति स्तर एवं बोध स्तर के शिक्षण प्रतिमान की संरचना में कौन सा सोपान उभयनिष्ठ है? तो ये आपका है प्रस्तुतिकरण, ये जो आपका उभयनिष्ठ है, चौथा ऑप्शन आपका सही होगा। तीस में से जितने भी प्रश्न आप सही करें कमेंट करके जरूर बताइएगा। और मैं आशा करता हूँ आपका पेपर अच्छा ही गया होगा, क्योंकि काफ़ी कुछ पढ़ाया हुआ एग्जाम में आया। ठीक है, तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक है, thank you friends.